Welcome back once again. आज हम अपने इस वीडियो में करेंगे class fifth English theenglishchannelbook का chapter 7 adventure with Dilly. So this is the story about adventure with Dilly. Dilly यहाँ पर डॉल्फिन है। As children we enjoy going on adventures and having fun. बच्चों के रूप में हमें एडवेंचर पर जाना और मौज मस्ती करना पसंद है या हम पसंद करते हैं। But as we grow up we get so busy that we forget to enjoy the little things and moments that give joy. लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते हैं वैसे वैसे हम इतने बिजी हो जाते हैं, व्यस्त हो जाते हैं कि हम उन छोटी छोटी चीज़ों का, उन पलों का आनंद उठाना भूल ही जाते हैं। Let us read about the adventure of Krish and Parinita as they witness their father enjoying with the dolphins. तो चलिए ये कहानी पढ़ते हैं जिसमें क्रिश और परिणीता दो बच्चे हैं और वो एडवेंचर के बारे में जानते हैं जिसमें वो अपने पिता को डॉल्फिन के साथ आनंद लेते हुए देखते हैं। इट वॉज सैटरडे, शनिवार का दिन था। Nestled in a swing chair on the balcony, Krish was reading the travel and leisure section of the newspaper. तो बालकनी में बैठकर क्रिश जो था वो झूले वाली कुर्सी पर बैठकर अखबार में यात्रा वाला कॉलम यानी जो ट्रैवल कॉलम होता है और हॉलीडेज़ वाला सेक्शन जो है वो पढ़ रहा था। परिणीता हिज सिस्टर, उसकी बहन का नाम था Parinita, who solving a sudoku puzzle in the living room. वो लिविंग रूम में बैठकर सुडोकू पजल होती है नंबर वाली, उसको सॉल्व कर रही थी। Krish केम टू हर, क्रिश उसके पास गया। Let's ask dad to take us to the Andaman Island this winter. तो उसने अपनी बहन से कहा चलो पिताजी के पास चलते हैं और उनसे इस सर्दियों में, इन छुट्टियों में हम अंडमान आइलैंड जाने के लिए पूछते हैं। She gave him a hard stare. Stare मतलब घूरना। तो उसने उसकी तरफ काफ़ी कड़ी नज़र से देखा। You know how dad is, तुम्हें पता नहीं है कि पिताजी कैसे हैं। He doesn't want to do anything exciting, she said. उसने अपने भाई से कहा उनको कुछ भी रोमांचक करना पसंद नहीं है। Krish was a little disappointment with her reply. अब क्रिश ने उसकी बात तो सुन ली मगर उसके उत्तर से वो थोड़ा सा निराश हो गया था। Later that evening the family was gathered at the dinner table talking about the day's event.
बाद में शाम को परिवार खाने की मेज पर इकट्ठा होकर उस पूरे दिन की घटनाओं के बारे में बात कर रहा था कि मतलब पूरे दिन क्या-क्या किया। Mister Sikka said, Mrs Sikka said, I have got interesting news. Everyone looked at her with eager faces. तो यहाँ पर मिसेस सिक्का जो हैं वो कहती हैं मेरे पास एक बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, बहुत दिलचस्प ख-, खबर है, और सभी उसको जानने के लिए काफ़ी ज़्यादा उत्सुक हो जाते हैं। ईगर मतलब काफ़ी क्यूरियस हो जाते हैं उस बात को जानने के लिए। और I am going to Swaraj Dweep island to inspect a marine project. तो मैं एक समुद्री परियोजना का इंस्पेक्शन करने, निरीक्षण करने के लिए स्वराज द्वीप जा रही हूँ। Are you all interesting to join me? क्या तुम सभी मेरे साथ जुड़ने में रुचि रखते हो या मेरे संग चलना पसंद करते हो? I am Mister Sikka and the children chorused together. हाँ मैं भी, मैं भी, श्री सिक्का से सारे बच्चों ने एक साथ बोला, क्योंकि सबको घूमने जाना था, सबको एडवेंचर करने जाना था। That settled, we will leave next Sunday for Port Blair. ठीक है, ये तय रहा, हम अगले रविवार को पोर्ट ब्लेयर के लिए निकलेंगे, प्रस्थान करेंगे। We will take the early morning flight, और हम सुबह की फ़्लाइट लेंगे। सुबह की फ़्लाइट यानी एयरप्लेन से मॉर्निंग में जाएंगे। The flight from Kolkata to Port Blair was a little over two, two hours. तो उन्होंने बताया कि कोलकाता से पोर्ट ब्लेयर की उड़ान दो घंटे से अधिक की थी। Then they took the ferry to Swaraj Dweep Island and settled into a comfortable guest house with a view of a brilliant blue sea. और उसके बाद वो, अ, एक नौका से यानी एक नाव से स्वराज द्वीप के लिए निकलेंगे, जो कि शानदार नीले समुद्र के दृश्य के साथ एक आरामदायक गेस्ट हाउस में रुकेंगे। So close to the beach, Krish squealed with delight. जैसे ही सब समुद्र के तट के करीब पहुंचे, क्रिश जो है, स्क्वील्ड मतलब होता है चिल्लाना, वो खुशी से चिल्लाया। Let's go for a swim. उसने कहा चलो तैरने चलें। Maybe some dolphins are waiting for us. शायद कुछ डॉल्फिन्स हमारा इंतज़ार कर रही हैं। The children raced each other to the water. अब सारे बच्चे जो थे वो एक दूसरे से पानी में दौड़ लगाने लगे, यानी सभी रेस करने लगे। Just then they heard a shrill whistle. तभी उनको एक तेज सीटी सुनाई दी। Someone was coming towards them. कोई उनकी तरफ आ रहा था। Hi, I am Ravi, guide and life guard for the guest here. तो किसी ने आके उन्हें ग्रीट करा और बोला हाय, मैं रवि हूँ, आए हुए यहाँ पे जो मेहमान आते हैं उनका मार्गदर्शक हूँ और लाइफ गार्ड भी हूँ, यानी किसी को अगर कोई प्रॉब्लम हो तो मैं उनकी जान भी बचा सकता हूँ। Do you know how to swim, he asked. तो उन्होंने पूछा क्या आपको स्विमिंग आती है, तैरना आता है?
Yes, we were hoping to see some dolphins here. Are there any? Parinita asked. तो परिणीता ने पूछा कि हाँ, हमें स्विमिंग आती है, हम आशा करते हैं कि हमें यहाँ पर कुछ डॉल्फिन्स देखने को मिलेंगी, क्या यहाँ पर होंगी? He whistled again. उसने फिर से सीटी बजाई। Krish and Parinita looked around but saw no one. Krish और परिणीता ने चारों तरफ देखा मगर उन्हें कोई भी डॉल्फिन नज़र नहीं आई, कोई कोई कुछ भी नहीं दिखा। There is no one else here. यहाँ पर और कोई नहीं है। Why did you whistle again? Krish asked curiously. Krish ने काफ़ी उत्सुकता से पूछा, क्यूरियस मतलब उत्सुकता के साथ, कि यहाँ तो कोई नहीं है पर तुमने सीटी क्यों बजाई? Ravi smiled. You will see in a moment. तो रवि ने मुस्कुराया, यानी जो गाइड था उसने कहा आप कुछ क्षणों के लिए रुकिए, अभी कुछ समय में आप देखेंगे। लुक देयर, वहाँ देखिए। He pointed toward some button nose dolphins leaping and doing acrobatic spins. तभी वहाँ पर कुछ बटन नोज डॉल्फिन जो थी वो उछल रही थी और कलाबाजी कर रही थी, यानी खेल रही थी। Krish and Parinita were thrilled. अब क्रिश और परिणीता काफ़ी रोमांचित हो गए। Can we? Krish are super excited. क्या हम भी कर सकते हैं? क्रिश बहुत ही ज़्यादा उत्साहित था। Swim with them, yes, but we need to go the deeper water. Do you have your parents permission? क्या हम उनके साथ तैर सकते हैं? हाँ, लेकिन हमें गहरे पानी में जाना होगा। और क्या आपने अपने माता-पिता से आज्ञा ली है, अनुमति ली है? Parinita quickly called her father. Parinita ने जल्दी से अपने पिता को फ़ोन किया या बुलाया। हर फेस फेल। अब उसका जो चेहरा था वो उतर गया। Dad is asking us to wait, he is coming. Dad ने हमें रुकने को कहा है, इंतज़ार करने को कहा है, वो आ रहे हैं। Mister Sikka arrived in shorts and T shirt. और मिस्टर सिक्का जो थे वो शॉर्ट और टी शर्ट में वहाँ पहुँचे। He started chatting with Ravi. और उन्होंने रवि के साथ बातचीत करना शुरू करा। Is he going to swim with us? Krish whispered to Parinita. क्या वो हमारे संग तैरने जा रहे हैं? क्रिश और परिणीता से फुसफुसाकर पूछा। विस्पर्ड मतलब होता है फुसफुसाना। डोंट नो, पता नहीं। They got into the speed boat and headed out to the sea. वे दोनों, मतलब वे जो थे वो स्पीड बोट में चढ़ गए और समुद्र की ओर चले, चल पड़े। Ravi shut off the engine and blew his whistle. अब रवि ने जो है इंजन को बंद कर दिया था और अपनी सीटी को बजाया। He dropped an anchor into the water to keep the boat from drifting away.
नाव को दूर जाने से बचाने के लिए उन्होंने पानी में लंगर डाल दिया, एंकर को डाल दिया। Dilly and her playful calves appeared. अब डिली और उसके जो चंचल छोटे छोटे बच्चे थे वो दिखने लगे। They splashed water on them and made giggling sound. उन्होंने उन पर पानी छिड़का और हंसने की आवाज़ निकाली। वो काफ़ी खुश थे बच्चे। She is saying hello to all of you. और वो आपसे सबको हेलो कह रही है, रवि सेड। रवि ने बताया। Dilly made a number of clicking sound. और ये भी बताया कि डिली कई आवाज़ें निकाल सकती है। I know, I know, line up here, he said. तो उन्होंने कहा मुझे पता है और मैं जानता हूँ। The dolphin put their snout on the edge of the boat. Dolphin ने अपने स्नाउट को नाव, नाव के किनारे रख दिया। Ravi pulled out a bucket of fish from under a seat. Ravi ने तभी सीट के नीचे से एक बाल्टी निकाली जिसमें मछलियाँ थीं। Can I feed them, Mister Sikka asked Ravi. Mister Sikka ने रवि से पूछा क्या हम इन्हें खिला सकते हैं? Yes, three each, Ravi replied. Ravi ने कहा हाँ, तीन तीन करके, मतलब हर किसी को तीन तीन। He promptly put the fish into the calf's open mouth, then patted them on the head. तो उसने क्या किया, उन सभी छोटे-छोटे काफ्स पे उनके खुले मुंह में तुरंत मछलियां रख दी और फिर उनके सिर को थपथपाया प्यार से। Dilly made loud clicking noises in approval and swam around, splashing water on them. Dilly की सहमति से वो ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें निकालने लगे और उन पर पानी छिड़कते हुए इधर उधर तैरने लगी। She inviting you into the water, Ravi said. Ravi ने कहा वो तुम्हें पानी में निमंत्रण दे रही हैं कि उनके संग खेलिए। With a wide grin on his face, wide grin यानी काफ़ी बड़ी मुस्कुराहट के साथ, मिस्टर सिक्का सेड, मिस्टर सिक्का ने कहा I am so wet, मैं बहुत गीला हूँ। I might as well, क्या मैं भी पानी में उतर सकता हूँ या भीग सकता हूँ? The children looked at each other in surprise. अब दोनों बच्चे जो थे एक दूसरे को काफ़ी आश्चर्य से देख रहे थे। And he dived into the water, कि मतलब पिताजी ऐसा कह रहे हैं, और वो फिर पानी में उतर गए। Dad, we didn't know you wanted to swim with dolphin. और फिर उन्होंने अपने पिता से कहा कि हमें नहीं पता था कि आप भी डॉल्फिन के साथ तैरना चाहते हैं। Parineeta explained as he came alongside the boat. और परिणीता ने अपने पिता से कहा जब वो नाव के पास थी कि हमें नहीं मालूम था कि आप भी हमारे संग एडवेंचर पर आना चाहते हैं। ये देखिए रवि सीटी बजा रहे हैं और बोट पर हैं, और ये हैं मिस्टर सिक्का जो कि डॉल्फिन के संग इंजॉय कर रहे हैं और बच्चे भी इंजॉय कर रहे हैं।
Why not? Fun is not just for the kids, Ravi said. तो रवि ने कहा कि मौज मस्ती केवल बच्चों के लिए ही थोड़ी होती है। कृष्ण परिणीता लाफ्ट, दोनों दोनों बच्चे हंसने लगे। Then Dilly swam under the gently lifted him on to her back. अब डिली नीचे तैरने लगी और धीरे से उन्होंने अपनी पीठ पर दो सबको बैठा लिया। The children laugh to see their father sitting on a dolphin. अब बच्चे जो थे वो हंस रहे थे, उन्होंने देखा कि उनके पिता जो हैं डॉल्फिन पर बैठे हैं। Parineeta quickly took out her phone and clicked picture. Parineeta ने जल्दी से अपना फ़ोन निकाला और कुछ पिक्चर्स क्लिक करी। Come on in, you are both expert swimmers, he said. उन्होंने कहा कि आओ, तुम दोनों बहुत अच्छे तैराक हो, तो तुम भी अंदर आ सकते हो। Krish and Parineeta promptly obeyed their father. Krishna और परिणीता ने अपने पिता की बात को तुरंत माना। They had so much fun swimming and riding with Dilly and her adorable babies. उन सब ने डिली और उनके प्यारे प्यारे एडोरेबल यानी बहुत प्यारे बच्चों के साथ स्विमिंग करी। They would never forget this experience, और वो इस अनुभव को कभी नहीं भूलेंगे। तो ये तो हो गया इस Chapter का Explanation. इसके क्वेश्चन आंसर्स का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। आपको कैसा लगा ये वीडियो ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और आपके कोई सजेशन हो तो मुझे वो भी बताइए जिससे कि मैं और इम्प्रूव कर सकूँ। Thank you for watching, have a nice day.
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।